Hello friends, welcome my YouTube channel. आप लोग देख रहे हो Masterchef और आज का अपना Recipe irani Paneer Tikka. बहुत ही सिंपल Recipe और साथ ही साथ में हम सीखेंगे कि पनीर का कटिंग कैसे करते हैं और कौन कौन सा वेजिटेबल यूज़ होता है और कैसे उसके वेजिटेबल का कटिंग होती है। अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबा देना, जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग करेंगे पनीर का कटिंग। पनीर को सबसे पहले आपने एक शेप में काट लेना है इस तरीके से, आप लोग देख सकते हो। अब इसको आपने काट लेना है इस तरीके से, इजीली है। आपने बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना और बहुत ज़्यादा छोटा भी नहीं रखना, अपने मीडियम साइज़ का इस साइज़ का आपने रखना है। इससे क्या होगा, मसाला अच्छे से मिलेगा और पनीर का भी टेस्ट आएगा और जो मसाला रहेगा उसका भी टेस्ट आएगा। आपने ज़्यादा अगर मोटा कर दिया तो सिर्फ पनीर का ही टेस्ट आएगा, अगर पतला कर दिया तो सिर्फ मसाले का ही टेस्ट आएगा। तो आपने मीडियम साइज़ में रखना है इस तरीके से। तो हमारा पनीर कट के रेडी हो गया। अब उसके बाद हम लोग वेजिटेबल कटिंग करेंगे। वेजिटेबल में हम लोग करेंगे कैप्सिकम, टमाटर और प्याज। तो सबसे पहले कैप्सिकम करते हैं। कैप्सिकम को दो भाग में इस तरीके से काट लेना आपने, और जो इसका अंदर का बीज है उसको सब निकाल देना आपने, और जो वाइट वाइट है ये इसको भी आपने निकाल देना अच्छे से साफ़ करके इसको। और फिर इसको आपने क्यूब्स में एक का दो करके इस तरीके से काट लेना, इतना बड़े बड़े साइज में आपने इस तरीके से। अब देख सकते हो इस तरीके से आपने काट लेना है। ये हमारा कैप्सिकम कट के रेडी हो गया। और उसके बाद प्याज लेंगे, एक प्याज लेंगे, इसको नॉर्मली आपने चार भाग में काट लेना है, एक दो और ये दो चार, ठीक है। इस तरीके से आपने चार भाग में काट के इसको सिंगल सिंगल छुटा लेना आपने इस तरीके से, इस तरीके से सिंगल सिंगल आपने छुटा देना है इसको। और उसके बाद में हम लोग इस इस तरीके से आपने काट लेना है इसको, सिंगल सिंगल पीस कर लेना, इसको क्यूब्स कटिंग बोलते हैं, क्यूब्स। उसके बाद टमाटर लेना आपने, टमाटर का बाहरी हिस्सा निकाल देना और इसको इस तरीके से काट लेना। पानी और बीज नहीं आना चाहिए, लिक्विड नहीं होना चाहिए। इस तरीके से आपने इसको काट लेना है। तो हमारा टमाटर भी कट के रेडी हो चुका है, आप लोग देख सकते हो। इस तरीके से काट लेना आपने, एक का दो कर देना है। तो अब हम लोगों को Paneer irani tikka बनाने के लिए क्या क्या चीज़ लगेगी वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये क्रीम है, चार स्पून फ्रेश क्रीम है, आप इंडिया में आसानी से मिल जाता है। एक चम्मच डालेंगे, एक से दो चम्मच आपने डालना है इसमें चीज़, थोड़ा सा डालना है इसमें ग्रीन चिली पेस्ट या चॉप, और आपने थोड़ा सा इसमें डालना नमक, वाइट पेपर हाफ स्पून, इलायची पाउडर हाफ स्पून, और एक से दो पीस डालना अपना नींबू। आपने चीज़ थोड़ा ज़्यादा या कम कर सकते हो आप अपने हिसाब से, और नमक इसमें स्टार्टिंग में आपने बहुत कम डालना है, टेस्ट कर लेना है, उसके बाद आपने दोबारा ऐड करना है, क्योंकि चीज़ में नमक होता है और क्रीम में भी नमक होता है। तो इस चीज़ का आपने ध्यान देना, चीज़ में बहुत नमक होता है तो वो क्रीम में कंट्रोल कर लेता है। तो इस चीज़ का आपने ध्यान इस चीज़ का आपने ध्यान देना है, नमक आपने बहुत कम यूज़ करना है।
ठीक है। बस चीज़ और नमक और ग्रीन चिल्ली चॉप या पेस्ट जो भी आपके पास है वो यूज़ कर सकते हो। अरे क्रीम, अमूल क्रीम मिलता है इंडिया में, बेस्ट क्रीम रहता है, ठीक है। और उसके बाद आपने जो वेजिटेबल काटा था वो ऐड कर देंगे इसमें, और जो पनीर काटा था वो ऐड कर देंगे हम लोग। अब इसको अच्छे से इस तरीके से मिला देंगे और मिलाने के बाद कम से कम आपने पाँच मिनट इसको रेस्ट कर, मतलब कि ऐसे ही रख देना आपने पाँच मिनट बाद। इसमें पाँच मिनट तक आपने ढक के किसी चीज़ में या फ्रिज में आप इसको रख सकते हो। पाँच मिनट के बाद इसमें हम लोग अगला जो इसका प्रोसेसर है वो चालू करेंगे। तो लगभग पाँच मिनट हो गया, ठीक है, मैंने वीडियो कट कर दिया। अब सबसे पहले आपने वेजिटेबल लगाना है, फिर उसके बाद एक पनीर का पीस, एक वेजिटेबल, एक पनीर, इस तरीके से आपने इसको पूरा लगा देना। आप एक स्टिक में चार से पाँच पीस आप आसानी से लगा लोगे। और इन्फॉर्मेशन के लिए बताऊँ तो रेस्टोरेंट में इसका छः से सात पीस जाता है। अगर आप बड़े साइज़ का पनीर काटते हो तो छः पीस जाता है, अगर आप छोटे साइज़ का पीस काटते हो तो सात पीस जाता है एक पोर्शन में। तो हमारा पनीर मैंने स्टिक में लगा चुका हूँ, आप लोग देख सकते हो। अब इसको इस तरीके से हम लोग ग्रिल पर पका देंगे। आपने करना कुछ नहीं है, सिर्फ इसको घुमाते रहना आपने एक एक दो दो मिनट बाद। और पकने में इसमें ज़्यादा नहीं, पाँच से छः मिनट लगता है, उससे ज़्यादा नहीं लगेगा। इस तरीके से आपने घुमा देना है इसको। आप लोग देख सकते हो। ये और भी Recipe है, इसका Paneer Tikka का Recipe अपलोड कर दिया मैंने यूट्यूब पर, हरियाली Paneer Tikka ये अभी बाद में आएगा इसका Recipe. और ये अपना इस तरीके से अपने क्या होता है ना, पनीर ना घूमता है, स्टिक में रह के घूमता है, तो आपने दूसरी स्टिक लेके उसकी सहायता से उसको रोक देना इस तरीके से। और जब ये हाफ डन हो जाए तो आपने क्या करना है, बटर और ऑयल दोनों को मिक्स कर लेना इस तरीके से और इसको इस तरीके से लगा देना है। उससे क्या होगा, जो आपका पनीर है ना वो ड्राई नहीं होगा। तो इस तरीके से ये पनीर के लिए नहीं, ये आप चिकन का भी कबाब बनाओ तो हाफ डन के बाद उस पर ऑयल ज़रूर लगाए, ठीक है। चाहे चिकन में बनाओ चाहे वेज में, कोई सा भी कबाब आप बनाओ तो उस पर हाफ डन के बाद थोड़ा सा ऑयल ज़रूर लगाना चाहिए, ऑयल और बटर को। बस हमारा जो paneer irani tikka ये रेडी हो चुका है। आप लोग देख सकते हो जो कलर है इसका कितना अच्छा आ चुका है और ये अच्छे से पक चुका है। बस इसको इस तरीके से इजीली आपने सर्व कर देना है। आप लोग देख सकते हो। गार्निश में आप नींबू ऐड कर सकते हो, इसमें चाट मसाला ऊपर से ऐड कर सकते हो और इसको इस तरीके से आपने निकाल देना है इजीली। लेकिन मसाले में आपने नमक का बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि चीज़ किसी किसी चीज़ में बहुत ज़्यादा नमक होता है, तो उस चीज़ का आपने ध्यान देना है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, बाय, खुदा हाफिज़। कमेंट करके ज़रूर बताना कैसी लगी आपको Recipe.